बोलिए सद्गुरुदेव की। संख्या तो काफी है लेकिन आवाज नहीं आ रही है। एक बार जोर से जयकारा लगाएं और एक सूत्र लेकर के जाइएगा आप सब लोग यहाँ से। बोलिए सद्गुरुदेव की। धन्यवाद। परम पूज्य गुरुदेव जी, मंचासीन वंदनीय संत समाज, धर्म प्रेमी सज्जनों एवं माताओं, मेरे लिए निर्देश हुआ है आप सबके बीच थोड़ी देर निवेदन प्रस्तुत है। कल मैं धर्म के बारे में चर्चा कर रहा था और चर्चा करते करते दौरान में एक बात मैंने कहा कि मकान बनते जा रहे हैं और घर टूटते जा रहे हैं। आइए आपको घर बनाने की कला बताता हूं। बहुतों के पास सब कुछ होते हुए भी घर नहीं है और बिना घर के आदमी व्यवस्थित जीवन नहीं जी सकता है। आप जो जो घर बनाना चाहते हैं उसमें जितना मटेरियल लगेगा उसको मैं दूंगा। अब मटेरियल आप लेने के लिए तैयार हो जाइए। मैं मकान बनाने का मटेरियल नहीं दे सकता भाई, घर बनाने का मटेरियल दे सकता हूं। मैंने बहुत लोगों को देखा है बड़े बड़े मकान बनाते देखे हैं। और बड़े बड़े मकान कैसे बनता है बताऊं? छड़, सीमेंट, गिट्टी, ईंट, रेता, रेत, बालू से बनता है, लेकिन घर उससे नहीं बनता है। याद रखिएगा आप लोग। 10, 20, 30, 40 मंजिल मकान बन जाएगा लेकिन घर उससे नहीं बनता है। घर बनता है आपस के प्रेम से। घर बनता है देरान और जेठान एक दूसरे से प्रेम से रहे। घर बनता है सास और बहू प्रेम से रहे। घर बनता है माँ और बेटी प्रेम से रहे। घर बनता है भाई और भाई प्रेम से रहे। घर बनता है बाप बेटे प्रेम से रहे, तब घर बनता है। लेकिन आज भारत का दुर्भाग्य है कि मकान बनते जा रहे हैं, घर टूटते जा रहे हैं। मकान बनते जा रहे हैं, घर टूटते जा रहे हैं। और घर है भी तो SANTI का घर नहीं है, प्रेम का घर नहीं है। जैसे नर्क का द्वार है ऐसे घर में ही, जैसे आदमी घर में प्रवेश करता है, लगता है कुछ गूंज उठी है, एक सनसनाहट की आवाज लगती है, कहीं ललकारने की आवाज लगती है, आदमी को बाहर ही सुकून महसूस होता है। आए दिन घर में एक दूसरे से झगड़ा, एक दूसरे से लड़ाई, तू तू मैं मैं, घर को नर्क का द्वार बना देते हैं।
क्या ऐसे में आप बच्चों को उच्च संस्कार और शिक्षा दे सकते हैं? भ्रांतियों में, कल्पनाओं में, नाना अंधविश्वासों में, कल्पनाओं में भटकते जीवन बर्बाद हो जाता है। क्या ऐसे में क्या आप अपने बच्चे को उच्च संस्कार और शिक्षा दे सकते हैं? आज के विज्ञान के जमाने में पढ़े लिखे लोग हो करके डिग्रियां कर लेते हैं, डिग्रियां हासिल मिल जाए, PhD भी कर लेते हैं, लेकिन इतनी भी तमीज मालूम नहीं होती है कि पानी कैसे गिरता है, हानि लाभ कैसे होता है, घटना कैसे घटती है, ये सारे चीज कुछ मालूम नहीं होता है। गले में ताबीज बांध लेंगे, हाथों में ताबीज बांध लेंगे। क्या आपको अपने कर्मों पर भरोसा नहीं है? जितने लोग बांधे हैं, आपसे मैं प्रश्न करना चाहता हूं, क्या आपको अपने जीवन पर भरोसा नहीं है? क्या आपको अपने कर्मों पर भरोसा नहीं है? इस ताबीज पर भरोसा है, गले के ताबीज पर भरोसा है, अपने जीवन पर भरोसा नहीं आपको? आपको सदगुरु संतों के चरणों में भरोसा नहीं है, सद्ज्ञान में भरोसा नहीं है, सदगुरु KABIR के विचारों पर आपको भरोसा नहीं है, तो सत्संग करना आपका बेकार चला जाएगा। आप सत्संग भी करते हैं, इधर अंधविश्वास का लगाम लगा करके बैठे हुए हैं और कहते हैं कि हमारे बच्चे को हम उच्च शिक्षा और संस्कार दे जाए। नहीं दे सकते आप, घर नहीं बना सकते हैं, आप मकान बना सकते हैं। बड़े बड़े मकान बनते हैं, लेकिन जैसे ही जाएंगे वहां पर ताबीज बंधा होता है, कुछ नारियल बंधा होता है, कहते हैं इससे ग्रह नहीं लगेगा, नजर नहीं लगेगा। क्या जीवन में इतनी भी हमारे दिमाग की खोपड़ी नहीं उलट गई है? अपने दिमाग की खोपड़ी को हम देखें, कितनी बुद्धि है हमारे पास में। इतना सद्ज्ञान होते हुए भी, इतना अच्छा विचार होते हुए भी हम जीवन को दूसरे के हाथों में बागडोर सौंप दिए हैं और भगवान के भरोसे बैठे हैं। भगवान की बात आई तो मैं एक बात अजीब से लगती है, इतने हम लोग कायर और कमजोर हैं कि भगवान के भरोसे बैठे बैठे अपने जीवन को बर्बाद करते हैं। और इतना भी आप लोगों को विश्वास नहीं है, जितने भगवान के भरोसे बैठे हैं सब धूर्ताई का नंबर है। जितने भगवान के भक्त हैं धूर्त का काम करते हैं। स्पष्ट उदाहरण बताऊं, जब पूरे विश्व में, भारत में ही नहीं, जब पूरे विश्व में कोरोना महामारी का तांडव चल रहा था, मौत गिर रही थी, लाशें गिर रही थी, आए दिन हर गांव से लाशें निकलती थी, मौत का तांडव चल रहा था, उस समय सारे भारत देश के भगवान के दरवाजे बंद पड़े थे। कहां गए उस समय आपका भगवान? जब पूरे भारत देश में मौत की त्राही मची हुई थी, मौत का तांडव मचा हुआ था, तब कहां गए आपके भगवान? एक किनारे में छिप गए, उनका गेट दरवाजा भी बंद हो गया। भगवान कहां गए आपका उस समय? इतने हमारे भारत देश में नक्सलाइट आतंकवाद है, कहां कहां से पैदा होते हैं? आप सब कुछ कहते हैं जो कुछ हो रहा है भगवान की कृपा से हो रहा है, तो क्या भगवान की कृपा से हो रहा है? नक्सलाइट और आतंकवाद के हाथों से गोलियां निकलती है, बंदूकें निकलती है, बारूदें छोड़ते हैं, ये तो भगवान की कृपा है। फिर उनको अन्याय, उनको अत्याचार का घोषणा क्यों किया जाता है? जो कुछ हो रहा है भगवान की कृपा से हो रहा है।
फिर आदमी को बदनाम क्यों किया जाता है? और इधर से ये भी कहते हैं भगवान की कृपा से हो रहा है, तो जो नक्सलाइट और आतंकवाद है ना, वो भी भगवान की कृपा से हो रहा है। सत्य तो यही है ना, भगवान के भरोसे मत बैठे रहिए आत्मीय बंधुओं, अपने कर्मों पर विश्वास रखिए। आप यदि आपका कर्म खराब है तो आप कुछ भी कर ले, नाना कल्पना कर ले, आपका जीवन नहीं बन सकता, आप घर नहीं बना सकते हैं। आपस का प्रेम घर बनाता है, सबसे बढ़िया सुंदर तरीका है आपस का प्रेम। प्रेम पर अभी श्री दिलीप साहब चर्चा कर रहे थे। प्रेम गली अति सांकरी जामे दो न समाये। प्रेम की गली इतनी सक्रिय है जामे दो नहीं समा सकता है। अहंकार और प्रेम नहीं हो सकता है। आप अहंकार और प्रेम करके, अहंकार भी चाहे और प्रेम भी नहीं हो सकता है। प्रेम से अपने घर को बनाइए, प्रेम से घर को एक नए संचार दीजिए, प्रेम से घर को नए ढंग से सींचने का प्रयास करिए, आपका घर स्वर्ग बन जाएगा। आपके बच्चों में वो संस्कार बनेगा, आपका घर घर बन जाएगा। नहीं तो आप मकान बना लेंगे, इंसान खड़ा हो जाएगा, लेकिन इंसान में जो खुशबू होनी चाहिए, जो आनंद होना चाहिए, जो समर्पण होना चाहिए, वो चीज नहीं होगा। मैं एक घटना बताऊं, आपस के घर में प्रेम नहीं होता है, सास और बहू में प्रेम नहीं होता है, तो घर घर नहीं नरक का द्वार बन जाता है। माताओं से निवेदन है कि आपकी बेटी तो आपकी ही बेटी है। जिस दिन आपकी बेटी, जिस दिन आपके बहू को एहसास हो जाएगा कि सच में असली मेरे माता पिता मेरे सास ससुर है, उस दिन आप सासू माँ ही नहीं बल्कि एक माँ बन जाती है। पुनः सुन लीजिए, आपकी बेटी तो आपकी ही बेटी है। जिस दिन आपके बहू को एहसास हो जाए कि मेरे असली माता पिता, मेरे असली सास ससुर ही असली माता पिता है, उस दिन आप एक सासू माँ ही नहीं बल्कि एक माँ भी बन जाती है। नहीं तो सासू माँ बन करके ही रहती है। आप प्रेम करना सीखिए, अपने बेटी से जितना प्रेम करते हैं उससे कहीं ज्यादा प्रेम अपने बहू से करिए, आपका घर घर बन जाएगा। आप अपने बेटी से जितना प्रेम करते हो, बेटी कोसों दूर चली जाती है, लेकिन जब जरूरत पड़ती है ना तो वही बहू काम आती है जो आपके साथ रहती है। आप खाट में पड़े होते हैं, खाट में टट्टी और पेशाब होता है, सारा सब कुछ काम वही बहू करती है। आपकी बेटी आती है, एक दिन दो दिन रहती है, फिर ससुराल चली जाती है, आपके साथ नहीं रह सकती है। बोलती है माँ मैं तुम्हारे घर में नहीं रह सकती क्योंकि मेरे घर में बहुत सारे काम हैं। आप क्यों नफरत की जिंदगी, नफरत का बीज बोते हैं अपने ही बहू के साथ में, अपने ही परिवार के साथ में? और बहनों से निवेदन है, आप अपनी सासू माँ को माँ की तरह देखिए, माँ समझिए और माँ की तरह प्यार करिए, तो आपका घर घर बन जाएगा। बहनों से निवेदन है कि अपने अपने सासू माँ को, सासू माँ का रिश्ता हटा दीजिए। वहां पर आप अपने सासू माँ का रिश्ता हटा करके बल्कि माँ और बेटी का रिश्ता लागू करिए। देरान और जेठान का रिश्ता हटा दीजिए, वहां पर सास और देरान और जेठान के रिश्ता हटा करके बहन और दीदी का रिश्ता लागू करिए, आपका घर घर बन जाएगा।
नहीं तो घर नफरत का बीज बोते जाएंगे, आपके बीच में दरार पड़ती जाएगी, एक दूसरे का दिल नहीं मिलेगा, घर जैसे नर्क का द्वार लगेगा। नफरत मत करिए, प्रेम से जिए जिंदगी को। घर पैसे के अभाव में नहीं टूटता है, याद रखिएगा। घर टूटता है प्रेम के अभाव में, घर बिखरता है प्रेम के अभाव में। प्रेम के अभाव में घर, परिवार, समाज, देश, राष्ट्र सब कुछ बर्बाद हो जाता है, कुछ नहीं बचता है। यदि आपने प्रेम करना नहीं सीखा तो आपने कुछ नहीं सीखा है जीवन में। प्रेम करना सीखिए। एक घटना बताऊं मैं आपको। एक जगह एक संत रास्ते से गुजर रहे थे। रास्ते से गुजरते गुजरते एक रास्ते में देखते हैं एक बेटी एक बुढ़िया माँ को बड़े प्यार से नहला रही थी। और बुढ़िया माँ की अवस्था क्या होगी, लगभग लगभग 90 साल की अवस्था रही होगी। 90 साल की अवस्था में शरीर सीकन सा हो जाता है, चमड़ी शिथिल सा हो जाता है और ज्यादा तेज पकड़ो तो चमड़ी भी छिल सकती है, अवस्था थी। संत पूछते हैं, उनको देखते हैं बड़े प्यार से वो नहला रही है। संत उन बेटी से पूछती है, बेटी क्या तुम्हारी ये सासू माँ है, बड़े प्यार से नहला रहे हो? वो बेटी बोलती है, महाराज जी मेरी सासू माँ नहीं है, बल्कि उससे बढ़कर के रिश्ता है। फिर पूछते हैं, क्या तुम्हारी ये माँ है? वो बेटी बोलती है, महाराज जी मेरी माँ भी नहीं है, उससे बढ़कर के रिश्ता है। महाराज जी को बड़ा आश्चर्य होता है, माँ और सासू माँ से बढ़कर के पवित्र रिश्ता इस दुनिया में क्या हो सकता है। उनको रहा नहीं गया। फिर पुनः पूछता है, ये तुम्हारी माँ नहीं है ना तुम्हारी सासू माँ नहीं, आखिर है तो कौन है? तो बेटी बोलती है, महाराज जी ये वो माँ है जो लोग अपने पति से लड़ते हैं, अपने सासू माँ से लड़ते हैं, देखिए उसके घर में प्रेम का कैसे संचार है। वो बेटी बोलती है, महाराज जी ये वो माँ है जिसके कोख में मेरे सुहाग पला है, जिसके बदौलत मेरे माथे पे सिंदूर लगा है, जिसके बदौलत मेरे गले में मंगलसूत्र है, जिसके बदौलत मेरे हाथों में चूड़ी है और पाँव में बिंदिया है, पाँव में माहौर है। क्या ऐसे लोग अपने सासू माँ से लड़ेंगे? क्या ऐसे लोग अपने सासू माँ से नफरत करेंगे? आप नफरत का बीज बोते हैं, घर को नरक का द्वार बना देते हैं। वो बेटी बोलती है, जिसके बदौलत मैं इस घर में टिकी हूं और आज मेरा घर नहीं, मेरा सब कुछ, मेरी दुनिया है ये घर। आप प्रेम का बीज बोइए, आपका घर घर बन जाएगा। आप प्रेम का संचार करिए, घर घर बन। यही सत्संग का उद्देश्य है और सत्संग का उद्देश्य कुछ नहीं है। भाई लोग पैसा ला करके कमा करके देते हैं, लेकिन घर बनाना आपके हाथों में है। घर कैसे बनाना है? प्रेम से। घर बनाने का मतलब यह नहीं आपके घर में जैसे ही प्रवेश करे डाइनिंग टेबल सजा हो, बेडरूम सजा हो, बैठक रूम सजा हो, किचन हॉल सजा हो, इससे घर नहीं बनता है। इससे मकान बनता है, इससे मकान सस्ते और संवरते हैं। घर बनता है प्रेम से, घर बनता है सुंदर व्यवहार से, घर बनता है बड़ों को सम्मान से, घर बनता है अतिथि के सम्मान से। आप मकान बनाते हैं, घर नहीं बनाते हैं। आप घर बनाइए, घर बनाइए, जितना सुंदर घर बना सकते हैं बनाइए। आज अवसर मिला है आपको, आज आपका तन स्वस्थ है, मन स्वस्थ है, इंद्रियां स्वस्थ है, आप बोल सकते हैं, देख सकते हैं, चल सकते हैं। कुछ अपाहिज है जो चाहते हैं मैं सत्संग में सुनना चाहता हूं लेकिन नहीं आ सकते हैं चल करके, चाहते हैं सत्संग सुनना चाहते हैं लेकिन कान से सुना ही नहीं देता है, नहीं सुन सकता है। देखना चाहते हैं, संतों का दर्शन करना चाहते हैं लेकिन नहीं कर सकते हैं। आपकी यही दशा हो जाएगी तो आपके मन में कितना पश्चाताप होगा, कितना ग्लानि होगी। इसलिए आज आपको अवसर मिला है, आप घर में प्रेम का संचार करिए, अपने घर को स्वर्ग बना लीजिए। आपसी प्रेम ही आपके घर को महल बनाता है। आपसी प्रेम यदि आपके घर में पैसा कम हो तो चलेगा, लेकिन आपस का प्रेम कम हो तो घर नहीं चल सकता है। आपस के प्रेम में घर की दरारें बढ़ती चली जाती है आपस के प्रेम की कमी होने से। इसी से घर सुंदर का समाज का निर्माण होता है और बच्चों को इसी से अच्छी शिक्षा मिलती है। भ्रांतियों में बच्चों को मत अटकाइए आप। यदि भ्रांतियों में बच्चों को फंसाते हैं, आज आपको बच्चे प्रश्न कर देते हैं, आज के बच्चे गूगल गर्ला है, याद रखिएगा आप। आपके बच्चे प्रश्न कर देते हैं, मम्मी आप गले में क्या बांधे हो ताबीज, इससे क्या होता है, हाथों में क्या बांधे हो ताबीज, इससे क्या होता है। आपके पास सही उत्तर नहीं होगा। ऐसी एक घटना बताऊं, एक बच्चा उनके देखते थे अपनी मम्मी रोज पूजा करती थी और उनके अपने मम्मी से पूछते थे, मम्मी पूजा करने से क्या होता है? उनके मम्मी उत्तर देती थी, बेटा भगवान है, भगवान की पूजा करो, याचना करो, भगवान से जो कुछ मांगो सब कुछ मिल जाता है, सब कुछ मिल जाता है। रोज यही उत्तर देती थी। एक दिन बच्चा प्रश्न उत्तर, उनका एग्जाम था, पेपर दिला करके आता है और पेपर दिला करके आता है, मानो यही का बच्चा हो, और पेपर दिला करके आने के बाद में उनके उस प्रश्न आया था एक क्वेश्चन सा कि बिहार की राजधानी कहाँ है, तो उन्होंने उत्तर में लिखा बिहार की राजधानी फारबिसगंज है। जैसे ही क्वेश्चन साल से बाहर निकलता है, उनको पता चलता है कि बिहार की राजधानी फारबिसगंज नहीं है, मैंने उत्तर गलत लिख दिया है। दौड़ते दौड़ते आता है और अपना बिस्तर रखता है और भगवान के पास प्रार्थना करना शुरू कर देता है। इतने में उनके माँ खोजते खोजते जाती है, बेटा तुम रोज मेरे पास आते थे लेकिन आज भगवान के पास क्यों बैठ गया? इतने में बच्चा पूछता है, माँ भगवान तो सब कुछ कर सकता है ना? कहते हैं हाँ बेटा भगवान सब कुछ कर सकता है। तो कहते हैं माँ आज मेरी से एक बहुत बड़ी गलती हो गई है, मैंने बिहार की राजधानी फारबिसगंज डाल दिया हूँ, भगवान से प्रार्थना कर रहा हूँ कि भगवान की राजधानी फारबिसगंज है, उसको मिटा करके सही उत्तर लिख दिया वहां पर। माँ बोलती है बेटा ये नहीं हो सकता है, तो आपके भगवान क्या कर सकते हैं? आप ताबीज बांध करके आप क्या उपलब्धि कर लेंगे?
ये जितने संत बैठे हैं, ऊपर में बैठे हैं, इनके मन में कोई भ्रांति नहीं है, कोई कला कल्पना नहीं है, कोई राग द्वेष नहीं है, किसी के लिए भी अंधविश्वास नहीं है। इनको लगन मुहूर्त नहीं होता है, इनके लिए भ्रम नहीं होता है, इनका जादू टोना नहीं होता इन लोगों के लिए, आपके लिए ही होता है। वही 24 घंटा आपको मिलता है, वही 24 घंटे हमको मिलता है, वही समय, वही सब कुछ वातावरण है। क्यों आप भ्रांतियों में अपने समय को बर्बाद करते हैं? आप अपने घर को सुंदर बनाइए और सुंदर वातावरण तैयार करिए। भ्रांतियां न हो, बच्चे को गलत व्यवहार और गलत आचरण मत दीजिए, अच्छा अच्छा सीख दीजिए, सही सही बातें बताइए। मैं एक घटना और बताऊं, आपस का प्रेम आपके घर को महान बना देता है। सबसे ज्यादा घर को महान और प्रेम का संचार आपस के बहू और बेटे में, यदि आपस के सास और बहू में प्रेम हो तो वह घर घर बन जाता है, नहीं तो नरक का द्वार रह जाता है। सास बहू ऐसे ही एक जगह की और घटना है, सास बहू आपस में रहते थे साथ साथ में, लेकिन बहू तेज तर्रार थी। सोच लीजिए कोई बहू यहाँ पर तेज तर्रार होगी तो आपके साथ कौन सी घटना घटने वाली है, देख लीजिए आप। बहू तेज तर्रार थी, रोज सासू माँ के साथ लड़ाई होती थी। उनका छोटा सा बच्चा देखता था, 4 साल का बच्चा, 5 साल का बच्चा रोज देखता था। रोज माँ और दादी रोज लड़ाई। लड़ाई के अंतिम परिणाम यहाँ आता था कि दादी माँ रोज रोते रोते कमरे में चले जाती थी और कमरे में चले जाने के बाद में रोती रहती थी। बच्चा देखता था गलती किसकी है, बच्चा देखता था गलती किसकी है। एक दिन ऐसी स्थिति आती है, रोते रोते फिर कमरे में जा रही है, पीछे से उसका छोटा सा पोता, 5 साल का पोता पीछे पीछे जा रहा है और पीछे पीछे जा रहा है और जाते जाते उनके दादी माँ रो रही है, बैठ करके रो रही है। वहां पर अपने दादी माँ का पल्लू उठाता है और उनके आंसू पोंछता है और आंसू पोंछते पोंछते बोलता है, दादी माँ तुम रो मत, मेरी माँ बहुत दुष्टा है, मेरी माँ बहुत दुष्टा है। वो हकीकत को जानता है गलती किनकी है और बोलता है जब मैं भी बड़ा हो जाऊंगा और मेरी भी शादी हो जाएगी तो मैं अपने सासू माँ से कहूंगा, अपने पत्नी से कहूंगा, तुम अपनी सासू माँ की कभी सेवा मत करना, क्योंकि ये अपनी सासू माँ से रोज लड़ाई किया करती थी। क्या आपके घर में ऐसे तो नहीं होता है? आप लड़ करके अपना जीवन बर्बाद करते हैं, आप लड़ करके अपना भविष्य बेकार करते हैं, आप लड़ करके अपने बुढ़ापे के लाठी को कंजर बनाते चले जाते हैं, बुढ़ापे के लाठी को तोड़ मरोड़ रहे हैं। आपके बुढ़ापे की लाठी मतलब बच्चे को अच्छा संस्कार देना। आपने बच्चे को अच्छा संस्कार दिया, अच्छे शिक्षा दिया और नहीं दिया तो बेकार चला जाएगा, और दिया तो अच्छा होगा। इसलिए आप सबसे निवेदन है कि आप अच्छे संस्कार दीजिए। आप बड़े बड़े बिल्डिंग नहीं बना पाते हैं, कोई बात नहीं, छत वाला मकान नहीं बना पाते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन आप सुंदर घर का निर्माण करिए। जिस घर में आपस में भाई और भाई, देरान और जेठान दोपहर का भोजन करते हो, एक साथ मिल करके भोजन करते हो, मानो उस घर में रोज होली का त्योहार है। और जिस घर में रात्रि के समय सभी लोग ऑफिस से आने के बाद, काम धंधा से आने के बाद में माता पिता का चरण स्पर्श करते हो, गुरु पाठ कर लेते हो, गुरु ज्ञान चर्चा कर लेते हो, 10 मिनट 15 मिनट 20 मिनट और एक साथ मिल करके सभी बड़े बुजुर्गों का चरण स्पर्श करते हो और रात्रि का भोजन एक साथ करते हो, मानो उस घर में रोज दीपावली का त्योहार है। आप लोग साल में एक बार मनाते हैं ना, मैं रोज मनाने कहता हूँ, तब आपका घर घर बन जाएगा, नहीं तो आपका घर मकान तक ही सीमित रहेगा। इसलिए आप सबसे निवेदन है कि ऐसे ही सत्संग से यहाँ से जाइए तो सब लोग भ्रांति फेंक करके जाइएगा। आपसे निवेदन है, आपका कोई बाल का बाका नहीं कर सकता है। जितने जंत्र मंत्र तंत्र भूत प्रेत जादू टोना बताने वाले हैं सब महाधूर्त है। मैं स्पष्ट बताता हूँ, महाधूर्त है। उन धूर्तों से आप लोग बच करके रहिएगा, अपनी जिंदगी को बर्बाद मत करिए। उन धूर्तों के चक्कर में कभी मत आइएगा। फेंक दीजिए ताबीज, कुछ नहीं होने वाला है। आप अपने कर्मों पर भरोसा रखिए, आप अपने बुलंदियों पर भरोसा रखिए, आप अपने बाहों बल पर भरोसा रखिए, उस ताबीज पर भरोसा मत रखिए। आपको कुछ नहीं बिगाड़ सकता है कोई। बस इतना ही कहकर अपने वाणी को विराम देता हूँ। बोलिए सदगुरुदेव की।
वहम का सागर अंधा सागर, वहम का सागर अंधा सागर, जिसका नहीं किनारा है। वहम ने जग में सबको डुबोया, किसको पार उतारा है। अभी आप हम सभी लोग परम श्रद्धेय संत श्री anil saheb जी वहम, भ्रम, भ्रांति और दूसरी तरफ घर बनाने की बात श्रवण कर रहे थे। वो कौन सा घर? अपने एक खुशियों से भरा, प्रेम से भरा आनंद का घर। क्योंकि बाहरी घर बनाने की जब हमारे मन में कल्पना आती है तो हम लोग ईंटा, सीमेंट, छड़, बालू और गिट्टी की तैयारी करते हैं, कितना लगेगा। सबसे पहली मांग क्या होती है मिस्त्री की? ईंटा, उसके बाद बालू, गिट्टी, सीमेंट और छड़। ये पांच चीज की आवश्यकता पड़ती है बाहर के मकान बनाने में। और इस परिवार के घर बनाने में भी पांचों की आवश्यकता पड़ती है। वो पांच क्या है? सबसे पहला ईंटा आपने मंगाया और एक एक ईंटा को जोड़ते जाए मिस्त्री, 10 इंच का चौड़ा दीवार हो, 15 इंच का चौड़ा दीवार हो, और ईंटा जोड़ दे 10 फीट तक क्या होगा? ईंटा गिर जाएगा, घर थमेगा नहीं। लेकिन 5 इंच का दीवार हो और हर एक ईंट के बीच में मसाला हो, हर एक ईंट के बीच में क्या करते हैं मिस्त्री? मसाला डालते हैं। मसाला में क्या पड़ता है? बालू, सीमेंट और पानी। ठीक इस पर एक एक आदमी समाज का ईंट है, परिवार का ईंट है, और एक एक आदमी के बीच में जब प्रेम, SAMATA, सहिष्णुता, ये तीन चीज का मसाला लगा रहेगा। अभी हम लोग प्रेम के संबंध श्रवण कर रहे थे। प्रेम का पानी हो, SAMATA का बालू हो और सहनशीलता का सीमेंट हो, और तीनों मिलकर के मसाला बन जाए, आदमी को जोड़ता वह घर कभी नहीं टूटता है। जिसमें ये प्रेम का मसाला होता है, SAMATA का बालू होता है, और यह जब मसाला से घर बनता है वह घर कभी नहीं टूटता है। अगर ये मसाला हम नहीं देते हैं बालू की सीमेंट का, तो दीवार टूट जाता है। उसमें भी क्या होता है, मसाले की मांग अगर 5 1 की, अब बजाय हम 8 1 का देंगे तो क्या घर तो बनेगा, 6 महीना के बाद दरार आ जाएगा, हल्की सी झटका आएगी, हल्का सा भूकंप आएगा, हवा का झोंका आएगा, टूट जाएगा। उसी प्रकार से हमारे प्रेम में कमजोरी होगी, SAMATA में कहीं थोड़ा कमजोरी होगी, तो हल्के सी झंझनाहट आएगी तो हमारा घर टूट के बिखर जाएगा और कभी निखर नहीं सकता है। उस घर को बनाने के लिए मजबूत सीमेंट बालू का छड़ चाहिए। इस घर को बनाने के लिए प्रेम, SAMATA, सहिष्णुता का बहुत सुंदर ये गाढ़ा चाहिए। जब ये गाढ़ा मसाला मिलेगा तो हमारा घर कभी नहीं टूटेगा। और आज इसी गांव में एक उदाहरण है, शिवनारायण यादव है, नुनूलाल यादव का लड़का, बेटी की शादी हो गई है, शायद बेटा की भी शादी हो गई है, यानी नुनूलाल के पोता पोती की शादी हो गई है, लेकिन आज तक घर नहीं टूटा है। दोनों के बीच में प्रेम है, दोनों भाई साथ रहते। क्यों? कि प्रेम का मसाला उसके घर में है। अब बहुत सारे घर में क्या होता है, लोग आते हैं, आते ही घर बिखर जाता है, टूट जाता है। अब मैं जब आता हूं तो इतनी खुशी मिलती है, वो प्रेम जब तक बरकरार है, सहनशीलता बरकरार है, एक दूसरे के प्रति समर्पण की भावना बरकरार है। जिस घर में वदोद हो जाता है, मैं ज्यादा क्यों करूं, कम वो क्यों करे, तो वहां पर टूट जाता है। जहां पर मैंपन की भावना होती है, मैं ज्यादा से ज्यादा करूं और हर एक प्राणी से मैं ज्यादा से ज्यादा करूं, तो वहां कभी विवाद नहीं होता, वहां कभी तकरार नहीं होता है। तो बहुत सुंदर विचार हमारे साहब बता रहे थे कि छोटी सी जिंदगी में तकरार किस लिए, रहती है दिलों में दरार किस लिए, है साथ कुछ पलों का फिर जुदा जुदा राहों में खड़ा करें हम दीवार किस लिए। आइए इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए।